नमस्कार दोस्तों, आजकल आंखों पर स्ट्रेन बहुत पड़ रहा है क्योंकि सारा का सारा काम, सारी की सारी ट्रेनिंग्स ऑनलाइन हो गई है। बहुत से बच्चों की आंखों में इरिटेशन, रेडनेस, जलन होनी शुरू हो चुकी है। बहुत से बड़े लोगों को भी ये शिकायत हो चुकी है। बहुत सारे ऑनलाइन वेबिनार अटेंड कर रहे हैं सब लोग। बहुत ज्यादा समय टीवी की स्क्रीन पर और मोबाइल की स्क्रीन पर बिताया जा रहा है। उससे क्या होता है, हमारी आंखें एकदम स्ट्रेन्ड होती हैं और हम लोग पलकों को भी कम झपकते हैं। एक्यूप्रेशर के ऐसे कौन से बिंदु हैं जो आपकी आंखों को इस परिस्थिति में आराम दिला सकते हैं? आइए दोस्तों, उसको आज हम सीखते हैं। दोस्तों, समझना है दो चीजों को। एक, जब भी आप मोबाइल या टीवी के सामने हैं या लैपटॉप के सामने हैं तो अपनी पलकों को सात से दस सेकंड में जरूर एक बारी झपक लिया करिए। दूसरा, जो फिल्टर्ड साफ पानी होता है, स्लाइटली ठंडा भी आप ले सकते हैं, उसको उससे अपनी आंखों को धो लिया करिए। एक जनरल आपको करना ही चाहिए। एक्यूप्रेशर के वो कौन से बिंदु हैं जिन पर ट्रीटमेंट देकर आप ये जो आंखों में इरिटेशन है, बर्निंग है, जो स्ट्रेन पड़ रहा है, जिससे आंखों का नंबर डेफिनेटली मतलब बढ़ने वाला है, तो जो स्पेक्स है उसका नंबर बदलने वाला है, तो उसको पहले ही क्यों ना प्रिवेंट किया जाए, अपनी आंखों की रोशनी को बचाया जाए, क्योंकि इस दुनिया में जितनी भी खूबसूरती है उसको आपकी आंखें ही देखती हैं, आंखें ही विटनेस करती हैं। तो दोस्तों, आंखों की इस अहमियत को, कीमत को जानते हुए उन महत्वपूर्ण बिंदुओं को जानते हैं, सीखते हैं, जिससे आप अपनी आंखों को स्वस्थ रख सकते हैं। आइए शुरू करते हैं। मैं सभी बिंदुओं को अपने हाथों पे मार्क करूंगा, उसके बाद उन पर कैसे प्रेशर देते हैं, उन पे कैसे मैग्नेट लगाते हैं, उसको हम सीखेंगे। तो आइए दोस्तों देखते हैं। सबसे पहले ये जो आपका थंब है, इस पे मैं यहां पर बिंदु मार्क करता जा रहा हूं, आप उसे बिल्कुल देखते जाएं। ये दो बिंदु आ गए फ्रंट साइड पे। इसके बाद देखें, एक बिंदु आपकी मिडिल फिंगर पर यहां आ गया, एक आपकी मिडिल फिंगर के मिड जॉइंट पर आ गया, एक ये जॉइंट से हल्का सा ऊपर, और एक बिंदु यहां मिड में। दो बिंदु दोस्तों बैक साइड पे आएंगे, उनकी लोकेशन को भी देखते हैं। एक आपकी इंडेक्स फिंगर पर ये रहा और दूसरा बिंदु आपकी मिडिल फिंगर पर ये रहा। दोस्तों ये जितने बिंदु मैंने जिस लोकेशन पर लेफ्ट हैंड में मार्क किए हैं, आपने ये सारे बिंदु अपने राइट हैंड पे भी मार्क करने हैं। मतलब ट्रीटमेंट बायलेटरल देना है। लेफ्ट हाथ पर किया गया उपचार आपकी लेफ्ट आई को नरिश करता है, राइट हाथ पर किया गया उपचार आपकी राइट I को नरिश करता है। दोस्तों ये एक्यूप्रेशर की जिम्मी होती है। इस एक्यूप्रेशर की जिम्मी से जितने भी पॉइंट मैंने मार्क किए हैं, इनको तीन से पांच बार आपने प्रेशर देना है। तीन से पांच बार आपने प्रेशर देना है। वो फ्रंट साइड का हो या बैक साइड का हो, आपने तीन से पांच बार इन बिंदुओं पर प्रेशर देना है। इस पे लगाने होते हैं स्टार मैग्नेट। अब मैं स्टार मैग्नेट आपको बता रहा हूं कि किस तरह से इस पर लगेंगे। ये डॉक्टर टेप है, तो आपने इस तरह से डॉक्टर टेप लेनी है। इस पे एक एक स्टार मैग्नेट, एक टेप पर एक स्टार मैग्नेट, दूसरी टेप पर दूसरा स्टार मैग्नेट, इस तरह से आपने स्टार मैग्नेट लगाने। और ये जो बिंदु मैंने यहां बताए हैं इन पर इन्हें लगाना है। देखिए पहला यहां मैंने लगा दिया, दूसरा ये कॉर्नर पे, तीसरा ये मिड में, फोर्थ पॉइंट ये सेंटर में, और चार मैग्नेट और लगेंगे दोस्तों। वो किस तरह से लगने हैं आइए उसको भी अब हम देखते हैं। देखें, एक टेप पर एक मैग्नेट, दूसरी टेप पर एक मैग्नेट, और ये एक टेप पर दो मैग्नेट एक साथ लगाएंगे हल्के से गैप पर। फ्रंट साइड में देखें ये जो दो पॉइंट थे इन पर इस तरह से दो स्टार मैग्नेट लग जाएंगे। और ये जो इंडेक्स फिंगर और मिडिल फिंगर में बैक साइड के पॉइंट थे, एक एक स्टार मैग्नेट इन पे लगेगा। दोस्तों ये मैग्नेट जो है ये पॉइंटेड होते हैं, इनकी लोकेशन को आप अच्छे से देख लीजिए। और जैसे मैंने लेफ्ट हैंड में बताए हैं सेम ऐसे ये सारे पॉइंट राइट हैंड में भी लगाइएगा।
दोस्तों, ये जो भी आपको मैंने अभी पॉइंट लगाने सिखाए हैं, बताए हैं, इनको आपने रोज चार घंटे के लिए लगाना है। बच्चों के लिए जो बहुत ज्यादा मोबाइल पर समय बिताते हैं या बड़ों के लिए भी जो बहुत ज्यादा समय टीवी या लैपटॉप के साथ बिताते हैं, उन लोगों को यह ट्रीटमेंट डेफिनेटली कम से कम हफ्ते में दो बार तीन बार करते रहना चाहिए ताकि उनकी आंखों को सही पोषण मिलता रहे। एक्यूप्रेशर के बिंदु ये करते क्या हैं? ये एनर्जी का फ्लो बढ़ा देते हैं आंखों की तरफ, जिससे आंखों का नरिशमेंट भी उसी तरह से होता जाएगा जितना हम उसका यूज कर रहे हैं। दोस्तों, इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों को शेयर करें ताकि वो लोग भी जिनको भी आंखों में स्ट्रेन है वो इस उपचार से, इस एक्यूप्रेशर के स्व उपचार से घर बैठे इस उपचार का लाभ ले सकें। आज की इस वीडियो में मैं Jagmohan Sachdeva आप सबसे विदा लेता हूं। नमस्कार।